नौरात्र के आठमे दिन मा महागौरी की पूजा की जाती है मादुर्गा की आठमी सक्ती का नाम ही महागौरी है और मागौरी का रूप बहुत ही सरल, सुलब और मोहक है महागौरी की चार भुजाएं हैं और इनका वाहन व्रिसब है इनके उपर के दाहिने हाथ में अभय मुद्रा और नीचे वाले दाहिने हाथ में त्रिसुल है उपर वाले बाएं हाथ में डमरू और नीचे वाले बाएं हाथ में बर्मुद्रा है और इनकी मुद्रा अत्यंत ही सांथ है इनकी उपासना से भक्तों को सभी कस्ट उनके दूर हो जाते हैं और मां गौरी की उपासना अगर आप सरल तरीके से करें तो मां का आसिरवाद खुद वखुद मिल जाता है एक कथा आती है कि मा ने पारवती रूप में भगवान सिव को पती रूप में प्राप्त करने के लिए कठोर तपस्या की थी और इस कठोर तपस्या के कारण इनका सरी एकदम से काला पड़ गया और इनकी तपस्या से प्रसन होकर जब भगवान सिव ने इनके सरीर को गंगा जी के पवित्र जल से धोया तब वह बिद्दुत प्रभा के समान अत्यन्त कांती में गौर वर्ण का हो गया और तभी से इनका नाम महागौडी पड़ा मा महागौडी का पूजा करने से अस्मरन करने से भक्तों को सरवाधिक कल्यान प्राप्थ होता है क्योंकि अगर मा की पूजा की जाए तो अलौकिक सिद्धियां प्राप्थ होती है और इनके चर्नों की सरन में आने के लिए हर किसी को प्रयास करना चाहिए कैसे मां को मनाएं कैसे तमाम तरह के पूजा पाट के विदी विदान करें आज हम बहुत सिंपल तरीके से जानेंगे मां के आठवे सरू मां महागौरी की पूजा का विदी पीले वस्त्र आपको धारन करना है असनान बगिरे करके इसके बाद आप अपने घर के पुजास्थान पर ही मा के सामने एक दीपक जलाईए लाल धागे की बाती होगी और दो लॉंग डाल दीजे इसके बाद मा को सबसे ज़्यादा प्री है सुएत यानि सफेद पुस्प और पीले रंगे पुस्प आपके पास जो भी है आप मा को वही अर्पित करें इसके बाद मा के मंतरों का जब करना चाहिए देखिए मा गौरी का समंद सुक्र नामक गरह से है यानि की मा की पुजा करने से आपका सुक्र मजबूत होता है जीवन में सुक्र बढ़ता है इसलिए सुक्र को मजबूत करने के लिए बी इस दिन मंतर जब जब जाते हैं तो पहले मा का मंतर जिसको जब करने से आप पर मा महागौरी की किरपा होगी और वो मंतर है ओम रिंग गौर्यe नमः ओम रिंग गौर्यe नमः एक बात और मा को सफेद मिठाई का भोग लगाईएगा क्योंकि सफेद मिठाई सफेद बस्तू मा को बिसेश प्री है इसके बाद आपके पास गुलाब का इत्र या चंदन का इत्र जो भी है मातारानी को अरपित करें और बाद में इस इत्र को आप बेभार कीजिएगा अपनी नाभी में लगाईएगा सत्रू बिरोधी सांथ होंगे और आपका भागे मजबूत होगा चुकि इस दिन हमने कहा कि सुक्र को मजबूत करने के लिए भी इस दिन बिसेश प्रियोग किये जाते हैं तो आप सुक्र को बहतर करने के लिए सुक्र का मंत्र है ओम, सुं, सुक्राय, नमह इस मंत्र का 108 बार जब करें तो सुक्र समंदी बाधाएं दूर होंगी और जीवन में सुक्र ऐस्वरे बढ़ेगा और जो इत्र है समाल के रखें नियमित रूप से प्रियोग करें तो जीवन में पॉजिटिव आपको इसके फल मिलेंगे तो अब थोड़ा और आगे बढ़ते दिखिए अस्टमी तिथी के दिन पास के किसी भी मंदिर में अगर आपके लिए संभव हो तो एक पानी वाला नारियल उस पर मौली धागा लपेट कर और स्वस्तिक या ओम का निसान बना कर आप इसको किसी भी मा दुरगा के मंदिर में भेट कर दें ऐसा करने से पूरा साल बिग्न बाधाओं से रक्षा होती है और मा को स्रिंगार की वस्तू अतीप्रिय है इसलिए आप उनको जरूर अरपित करें अगर आप मंदिर नहीं जा पा रहे आपके हां सुविदा नहीं है भी जाने की वाइरस का वक्त है तब ऐसे में अपने घर में ही अरपित कर दीजिएगा और बाद में उसको कुछ वस्तू अपने पास रख लें और कुछ पास की किसी मंदिर में या किसी सौभागेवाल इस तरी को दे दीजिएगा तो महागौरी की जब पूजा किये जाते हैं तब विसेश उपाय भी किया जाता है अस्टमी तिथी के दिन एक खास परियोग होता है और वो परियोग है आपको ये परियोग कभी भी कर सकते हैं सुभा में, साम में कभी भी कीजे, क्या करेंगे देखिए जीवन में धन आता रहे जरूरत के समय धन की परिसानी ना हो कभी कभी क्या होता है आपको जब जरूरत है तब पैसे ही नहीं रहते सभी पैसे ब्लॉक हो गया है तो इन चीजों से रक्षा के लिए एक कटोरी में दूद ले लें कटोरी मिट्टी का भी हो सकता है चांदी का भी हो सकता है तो दोनों में से कोई भी ले ले लें कटोरी अगर मिट्टी का कटोरी नहीं है तो दीपक है ना मिट्टी का नया उसी में ले लें इसमें दूद ले लें और दूद में एक चांदी का सिक्का अगर आपके पास चांदी का सिक्का नहीं है तो एक रुपय का एक सिक्का आप नॉर्मल जो होता है उसी को धोकर उसमें डाल कर मातारानी को अरपित कर दें मां से प्रार्थना करें कि धन की मुश्किलें दूर कीजिए मां के सामने इसको एक घंटे तक रहने दे और एक घंटे रहने के बाद आप जो सिक्का है इसको आप धोकर धोकर नहीं पोच कर अपने पास सुरक्षित रख लें और जो कटोरी वाला दूद है थोड़ा थोड़ा परशाद के रूप में खाई ये बांकी के किसी पौधे में डाल दीजेगा थोड़ा सही आपको लेना है दूद ज्यादा बरबाद नहीं करना है जितने में सिक्का डूप जाए तो इस दिन एक और छोटा सा प्रियो कियाता है हमने कहा कि माता रानी के मंदिर में जाकर आपको नारियल अर्पित करना है तो आज के दिन मा को नारियल का भोग तो अर्पित होगा ही साथ ही इस नारियल को आप विसेश मनुकामना की पूरती के लिए आप कोई भी एक मननत मांगते हुए नारियल को अपने सर से उल्टा तीन बार फिरा कर बहते हुए जल में प्रवाहित कर दें तो जीवन की मुस्किलें समाफ्थ हो जाती है बहता हुआ जल ना हो तो पीपल के नीचे रख दें या फिर आप जब माता रानी को अर्पित करने जाएंगे अगर आपके पास ना पीपल का पेड़ है ना भाता हुआ जल है तब आप सर से तीन बार फिडा कर माता रानी के मंदिर में रख दीजिएगा जीवन की मुस्किलें समाप्त होगी और आपकी विसेश मनुकामना पूर्ण होगी अब देखिए इस दिन छोटी करनियाओं की पूजा करने का बिधान है अस्टिमी के तिथी के दिन करनिया भोजन कराने का महत्त है बहुत सारे नियम है लेकिन सिंपल तरीके से हम करनेंगे कि नवरात्र जो है ना केवल ब्रत हुप वास का परनें यह करनिया के समान का भी पर वह लिए कि वाली करन पर्जान किराएअ जाता है तो आप दो वर्स से लेकर आप नो वर्स या 11 वर्स क्किंछा पूजन कर सकते हैं हमारत धर्म गरंत था वह 2 से 11 साल उलाईए चरन पखार ये फिर उनको सम्मान के साथ आल लड़कियां हैं तो आलता पहनाईए उनका स्रिंगार कीजिए उन्हीं दुपट्टा चुन्दरी पे गहरा है उड़ाईए और इसके बाद उनको चरन चुकर आसिरबाद लीजिएगा उनको खाने में आप हल्वा पू दे सकते हैं रुमाल नहीं दीजिएगा बाकी की चीज़े आप दे सकते हैं और बच्चों को खिलोना है टिफिन बॉक्स है या फिर वाटर बोतल है आपको जो भी आपकी इक्षा वो दे दें कुछ दक्षिना के रूप में आप कोई फल दे दीजिएगा तो इस तरह से महा अस्टमी का दिन है और अगर हम जोतिस की माने तो अस्टमी के दिन महिलाएं अपने सुहाग के लिए देवी मा को चुनरी भेंट करती हैं सबसे पहले तो लकड़ी आप अपने घर में ही मंदिर में ये काम कर सकते हैं जब वहां पर आप माता रानी की पूजा कर रहे हैं न तो आपके घर में जो कर्णियाएं हैं उनको आप दे सकते हैं वो उसको पहनेंगी माता रानी का आशिरवाद बरस्ता रहेगा तो इस तरह से आप महास्टमी के दिन अपने दुखों का पापों का नास कर सकते हैं और अच्छी चीजें प्राप्त होंगी धन्याश्याश्य